मत्रुआ थाना गोविन नगर शेत्र में उस समय हड़कम मच गया जब 8-10 बचों की अपरहन की सूशना पर बचों के परिजन थाने पहुंचे परिजनों द्वारा बताया गया कि एक व्यक्ति कार में बैठा कर बचों को भोजन करवाने के लिए ले गया है उसके बाद से बच्चों का कोई पता नहीं चल पा रहा है मामला बच्चों से जुड़ा देख पुलिस ने गंभीरता दिखाते हुए अपने परियासों से बच्चों को जल्द ही बरामत कर लिया पडोस में ही रहने वाला एक व्यक्ति द्वारा उनको अपने या नवदुर्गा में बच्चों को कन्या लागुरा के रूप में भोजन के लिए ले गया था सभी बच्चे सकुशन है और अपरन की सूचना जूटी निकली पिल्हाल पुलिस द्वारा सभी बच्चों को उनके परिजनों के सुपुद्र कर दिया गया है तथा इस मामले में कोई कारवाई नहीं की गई है ऐसा सीओ सीटी द्वारा बताया गया है पिर हमें हमारे फ्रेंड से उनकी पता चली एक ये नर्विदेश पर मादेप के पास एकोई लेडिस रहती है उनके किसी रिष्टिदार लेके किया था उनसे कहकर तो वो बोली के ले जाओ हमें नहीं पता था एक और गंटा हो गया हमारे बच्चों को अब किसी का बच्चा नहीं मिलेगा वो कैसी कंडिशन होगी आप बताओ उसने सही किया किया बिल्कुल गलत किया है अगर दो लेके जाना है तो उसके पेरेंट्सों से कहे के लेके जाओ कि अब बताइब करेंगे लोगों कि खिलाव को करेंगे इसको लिए बैड़ियों कि बेजाए पहली बात तो श्लेट के वाज़ाओ प्रते हैं जोरेंगे अनव प्रत्रत कि खुलाया में जो कि और प्रत्रत को नहीं को नहीं के सामने वाले गरना कर ने जो कि जब देक वर पाले हुए। उनको ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद